Hello guys, welcome back to my channel. हम करेंगे सैंपल पेपर एजुकेशन का। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये सैंपल पेपर में सबसे पहला क्वेश्चन जो है असर्शन और रीजन को लेकर है। असर्शन कहता है philosophy helps in determining aims of education. Philosophy help करती है डिटरमाइन करने के लिए कि किसके क्या डिटरमाइन करती है, एम ऑफ एजुकेशन। रीजन कहता है education depends mostly on philosophy. कहता है कि जो एजुकेशन होती है वो ज़्यादा से ज़्यादा जो फिलोसफी के ऊपर डिपेंड करती है। देखिए ये दोनों की दोनों जो स्टेटमेंट है इनमें से बताना कि कौन सी जो स्टेटमेंट है वो करेक्ट है। ये कोड आपके गिवन है। देखिए यहाँ पे हमने सिर्फ करेक्ट बताना है क्योंकि क्वेश्चन में खुद ही पूछा गया है कि कौन सी जो स्टेटमेंट है वो करेक्ट है, तो इसलिए आपको भी क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लेना चाहिए एग्जाम के अंदर, क्योंकि हम क्या करते हैं असर्शन और रीजन वाले क्वेश्चन में जो है हम अपने लॉजिक लगाने के लिए बैठ जाते हैं कि ये इसका असर्शन होगी या नहीं होगी, ये रीजन इसका होगा या नहीं होगा। तो यहाँ पे जो स्टेटमेंट होगी करेक्ट होगी वो दोनों करेक्ट होंगी, यानी कि दोनों की दोनों जो स्टेटमेंट है वो ट्रू है, यानी कि जो असर्शन है वो भी ट्रू है, रीजन भी ट्रू है। सिर्फ यही इसके अंदर पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, an existentialistic teacher should emphasize, जो अस्तित्ववादी जो टीचर होते हैं वो एम्फेसाइज करते हैं, जोर देते हैं किसके ऊपर, freedom, responsibility, subjective feeling, cooperative learning. कहता है कि इन the above, ऊपर जो दिए गए इनमें से which combination is correct, कौन सा जो कॉम्बिनेशन है वो करेक्ट है। यहाँ पे कोड गिवन है फ्रेंड्स, आपको बताना है कि कौन सा जो कॉम्बिनेशन है वो करेक्ट है अस्तित्ववादी टीचर के लिए। तो ये करेक्ट होगा ऑप्शन सी, कि वो जो अस्तित्ववादी जो टीचर होते हैं वो फ्रीडम के ऊपर भी एम्फेसाइज करते हैं या जोर देते हैं, उसके बाद जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उनके ऊपर भी जोर देते हैं, और उसके बाद जो सब्जेक्टिव फीलिंग होती है उसको भी, उसके ऊपर भी वे जोर देते हैं। लेकिन जो कोऑपरेटिव जो लिविंग होती है उसके ऊपर क्या है, ये अस्तित्ववादी जो टीचर है वो एम्फेसाइज नहीं करते। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है epistemology is the branch of philosophy which deal with the theory of. जो एपिस्टेमोलॉजी है ब्रांच ऑफ फिलोसफी की और किस थ्योरी से डील करती है, रियलिटी, एग्जिस्टेंस, नॉलेज या फिर वैल्यूज। तो ये डील करती है नॉलेज से। The Vedas teach us that, Vedas हमें क्या सिखाते हैं, creation is without beginning, creation is without an end, creation is without beginning and without an end, creation has a definite beginning and also an end. देखिए जो वेदा हैं यानी कि जो हमारे वेद हैं वो हमें सिखाते हैं कि जो क्रिएशन है उसका ना तो कोई बिगिनिंग है और ना ही कोई एंड है। According to Sankhya philosophy the sequence of creation is as under. Sankhya philosophy के अकॉर्डिंग जो क्रिएशन है उसकी सीक्वेंस क्या है, पुरुषा प्रकृति अहंकार महत, या फिर प्रकृति पुरुषा अहंकार महत, या फिर प्रकृति पुरुषा महत और या अहंकार। उसके बाद कहता है पुरुषा प्रकृति महत अहंकार। ऐसे क्वेश्चन बहुत कंफ्यूजिंग होते हैं और एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, और अगर आपको आप ये क्वेश्चन ध्यान से नहीं कर पाओगे तो आपके 2 नंबर कट जाते हैं। तो देखिए इसका जो सही सीक्वेंस होगी सांख्य फिलोसफी की, फ्रेंड्स एक सांख्य फिलोसफी की हमने थ्योरी की वीडियो भी डाल रखी है, आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के उसको देख लीजिएगा, तो आपको इस टाइप के क्वेश्चन करने में बहुत ही आसानी होगी। तो इसकी सीक्वेंस होगी, पहले आएगा पुरुषा, उसके बाद प्रकृति, ठीक है, क्योंकि सांख्य जो फिलोसफी है वो क्या कहती है, पुरुष और प्रकृति के द्वारा ही क्या है, सृष्टि की रचना हुई है। उसके बाद आएगा महत और उसके बाद आएगा अहंकार, ठीक है फ्रेंड्स, इसको याद रखिएगा कि इसमें पुरुषा, प्रकृति, महत और अहंकार इसकी जो है वो सीक्वेंस होगी। आपको मैच करना है लिस्ट 1 और लिस्ट 2 गिवन है, यहाँ पे बुद्धिस्ट कंसेप्ट है और उसके मीनिंग साथ में दिए गए हैं, ठीक है, या फिर एग्जाम्पल दिए गए हैं और यहाँ पे साथ में कोड भी गिवन है। और इस टाइप के क्वेश्चन भी एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं, जिसके अंदर जो मैच करनी होती है वो चीज़ें आपके सामने कम होती हैं, लेकिन जिससे मैच करनी है वो ज़्यादा होती हैं। जैसा कि यहाँ पे है, ये 4 कंसेप्ट यहाँ पे गिवन है, लेकिन यहाँ पे जिसे आपको मैच करना है ये जो एग्जाम्पल है ये 5 है, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए ये कहता है आर्य सत्य, द्वादश निदान, अष्टांग मार्ग और निर्वाणा, ये किस किस से मैच करते हैं। देखिए आपको इनमें से अगर एक भी पता है तो आपके लिए क्वेश्चन का आंसर निकालना बहुत ही इजी हो जाता है और बहुत कम टाइम में आप क्वेश्चन सोल्व कर पाते हैं। तो ये किससे मैच करेंगे, देखिए जो आर्य सत्य है वो सोरो इन लाइफ से मैच करेगा, ठीक है। द्वादश जो निदान है वो नाम रूपा से, तीसरा जो अष्टांग मार्ग है वो सम्यक व्यायाम से जो है मैच करेगा, और निर्वाणा का जो मतलब होता है या एग्जाम्पल होता है वो क्या होता है, समाधि। देखिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से कीजिएगा क्योंकि इसमें से जो है 4-5 क्वेश्चन निकल के आते हैं। क्वेश्चन एक ही है लेकिन कई बार एग्जाम में ये भी पूछ लिया जाता है अकेला ही कि जो आर्य सत्य है उसका एग्जाम्पल क्या है, और इन्हीं में से ऑप्शन दे दिए जाते हैं, सोरो इन लाइफ भी उनमें से एक होता है, तो आपके लिए छांटना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए इस क्वेश्चन को ध्यान से याद कर लीजिएगा और अपनी नोटबुक पे नोट डाउन भी कर लीजिएगा। Sociology of education is, sociology of education क्या होती है? ब्रांच होती है एंथ्रोपोलॉजी की, स्टडी होती है सोसाइटी की, या फिर एनालिसिस होता है सोशियोलॉजिकल प्रोसेसेस का जो इन्वॉल्व होती हैं in the institution of education के अंदर, या फिर एक साइंस होती है वो स्टडी करती है प्रिमिटिव सोसाइटीज को। देखिए जो सोशियोलॉजी ऑफ एजुकेशन होती है वो होती है analysis of sociological process involved in the institution of education. Schools are basically social institution, as schools होते हैं सोशल इंस्टीट्यूशन होते हैं। तो ऑप्शन यहाँ पे आपके सामने गिवन है, कहता है किस तरह से होते हैं। They preserve and insist the values of our culture in future generation. कहता है कि ये हमारी कल्चर की जो वैल्यूज होती हैं उनको फ्यूचर जनरेशन के अंदर डालते हैं और उनके लिए रिजर्व रखते हैं, प्रिजर्व रखते हैं। ऑप्शन बी कहता है they suggest ways and mean of social progress. ये सोशल प्रोग्रेस के वे और मीन को सजेस्ट करते हैं, या फिर ये सजेस्ट करते हैं सोल्यूशन किसका, सोशल प्रॉब्लम का, या फिर ये एस्टेब्लिश किए जाते हैं सोसाइटी के द्वारा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। ये क्या करते हैं, हमारे जो फ्यूचर जनरेशन है उसके अंदर वैल्यूज को डालते हैं और जो हमारी कल्चर होती है उसको आने वाली जनरेशन के वो एक विरासत के रूप में प्रदान करते हैं।
An example of social stratification is, social stratification का एग्जाम्पल क्या है? People with different status live in area, या फिर a society divided into different social status, a separate colony in which only class third government employee live, और a society consisting of upper and lower caste. तो देखिए जो एग्जाम्पल होता है सोशल स्ट्रेटिफिकेशन का वो क्या होता है। ऑप्शन आपके सामने all the above statement are correct है, या फिर ये वन सेकंड और जो फोर्थ स्टेटमेंट है वो करेक्ट है, या फिर फर्स्ट सेकंड थर्ड करेक्ट है, या फिर थर्ड सेकंड और फोर्थ करेक्ट है। तो इनमें से जो सोशल स्ट्रेटिफिकेशन का जो एग्जाम्पल होगा वो होगा फर्स्ट सेकंड एंड फोर्थ। देखिए फर्स्ट क्यों होगा, क्योंकि जो पीपल होते हैं वो डिफरेंट स्टेटस के जो है एरिया के अंदर रहते हैं, ठीक है। उसके बाद जो सोसाइटी होती है वो डिफरेंट जो सोशल स्टेटस होती है उनमें बटी हुई होती है। और लास्ट कहता है सोसाइटी कंसिस्टिंग ऑफ अपर और लोअर कास्ट, यहाँ पे अपर और लोअर कास्ट होती है। लेकिन ये जो यहाँ पे दिया गया separate colony in which only class third government employee live, देखिए जहाँ पे क्लास थर्ड के जो गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉय है वो रहते हैं, ऐसी कोई कॉलोनी यहाँ पे नहीं होती सोशल स्ट्रेटिफिकेशन के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a son of rickshaw puller struggle and become an engineer, this is an example. कहता है कि एक रिक्शा जो चालक होता है, रिक्शा खींचने वाला होता है, उसका बेटा क्या है, इंजीनियर बन जाता है। ये किसका एग्जाम्पल है? देखिए फ्रेंड्स ये जो एग्जाम्पल होगा ये होगा सोशल मोबाइलिटी का। तो देखिए फ्रेंड्स कई बार एग्जाम में किसी तरह से घुमा फिरा के ये क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, जैसे कि एक रिक्शा वाला है उसकी बेटी आईएएस ऑफिसर बन जाती है, ठीक है, एक्चुअल में ऐसा होता भी है। जैसे कोई ट्रक ड्राइवर है उसकी बेटी आईएएस ऑफिसर बन जाती है या फिर टीचर बन जाती है, ठीक है। तो ये किसका एग्जाम्पल है? तो ये सारे एग्जाम्पल किसके दिए हैं मैंने अभी अभी, सोशल मोबाइलिटी के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in Tagorean education system the child learn better by, Tagorean education system के अंदर जो बच्चा वो सीखता है बेटर, बहुत अच्छे तरीके से, किससे? डिबेट और डिस्कशन से, रीडिंग राइटिंग और स्पीकिंग से, डांस ड्रामा और म्यूजिक से, या फिर travelling and interaction with nature से। टैगोरियन एजुकेशन सिस्टम कहता है कि एक बच्चा जो है बहुत अच्छे से सीखता है। कोड आपको गिवन है, इनमें से आपको छांटने हैं कौन सा कोड करेक्ट रहेगा। तो देखिए जो टैगोरियन एजुकेशन सिस्टम है उसके लिए जो राइट आंसर होगा ये होगा option B, statement first third और फोर्थ जो है ट्रू है। देखिए सबसे पहले तो टैगोरियन एजुकेशन सिस्टम क्या करता है, डिबेट और डिस्कशन से कहता है कि बच्चा बहुत अच्छे से सीखता है। उसके बाद डांस ड्रामा और म्यूजिक भी उसका पार्ट है, किसका, बच्चे के सीखने का, लर्निंग का। उसके बाद ट्रैवलिंग और इंटरेक्टिंग विद नेचर से भी क्या है, बच्चा सीखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, equality of opportunities in education implies that each student. देखिए कहता है जो इक्वालिटी होती है अपॉर्चुनिटी की एजुकेशन के अंदर उसका क्या अर्थ है हर एक स्टूडेंट के लिए। ऑप्शन ए कहता है passes examination with first division, B कहता है gets equal number of books and stationery, gets facilities according to his ability and interest, gets facility according to his potential and level in the society. तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा, get facility according to his ability and interest. यानी कि बच्चे की जो योग्यताएं हैं, बच्चे की जो रुचियां हैं, उन्हीं के अकॉर्डिंग जो है बच्चे को सीखने की फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है, उनको टीचिंग लर्निंग प्रोवाइड की जाती है।
Disadvantage section of society consist, जो डिसएडवांटेज सेक्शन होता है सोसाइटी का, जो वंचित वर्ग होता है सोसाइटी का, उसके अंदर कौन कौन होते हैं? Schedule caste and schedule tribe होते हैं, एससी और एसटी, ठीक है, वीमेन होती हैं, फिजिकली हैंडीकैप्ड होते हैं और रूरल पीपल होते हैं। कोड गिवन है कि ये या तो सारे होते हैं या फिर फर्स्ट सेकंड थर्ड होते हैं, सेकंड थर्ड फोर्थ होते हैं, फर्स्ट सेकंड फोर्थ होते हैं। तो देखिए जो डिसएडवांटेज सेक्शन होता है सोसाइटी का वो होता है all of the above. Which of the following is not a principle of development? कौन सा जो प्रिंसिपल ऑफ डेवलपमेंट का नहीं है? Principle of continuity, principle of individual differences, principle of proceeding from specific to general response या प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन। देखिए इनमें से जो प्रिंसिपल ऑफ डेवलपमेंट नहीं है वो ये है principle of proceeding from specific to general. देखिए आपको ये देख के अजीब सा भी लगा होगा कि ये क्यों नहीं है, लेकिन इसमें यहाँ पे उल्टा दिया गया है। जो प्रिंसिपल ऑफ प्रोसीडिंग होता है वो जर्नल टू स्पेसिफिक होता है, तो यहाँ पे क्या है, स्पेसिफिक टू जर्नल यहाँ पे गिवन है। और principle of continuity, individual differences और इंटीग्रेशन क्या है, ये डेवलपमेंट के प्रिंसिपल हैं। Development of language in children according to B F Skinner is the, जो डेवलपमेंट होती है लैंग्वेज की बच्चे के अंदर बी एफ स्किनर के अकॉर्डिंग किसका रिजल्ट होती है? Training in grammar, imitation and reinforcement, innate abilities या फिर मैच्योरेशन। देखिए बी एफ स्किनर के अनुसार ये रिजल्ट होती है इमिटेशन एंड रेनफोर्समेंट का, यानी कि जो बच्चा समाज में देखता है, ठीक है, वो वहीं से इमिटेट करना शुरू करता है, नकल करना शुरू करता है और उन्हीं चीजों को बोलना शुरू करता है, ठीक है। Behaviour pattern that increase in frequency when follow by reward is known as, कहता है जब बिहेवियर पैटर्न है वो इंक्रीज होते हैं फ्रीक्वेंसी के अंदर और तब वे फॉलो करते हैं रिवार्ड के द्वारा, तो उसको क्या कहते हैं? शेपिंग कहते हैं, क्लासिकल कंडीशनिंग कहते हैं, जर्नलाइजेशन कहते हैं, ऑपरेंट कंडीशनिंग कहते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? Operant conditioning. Operant conditioning के अंदर ये भी कई बार एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कि ऑपरेंट कंडीशनिंग के अंदर क्या है, जो बिहेवियर पैटर्न है वो किस तरह से इंक्रीज होते हैं, ठीक है, रिवार्ड से फॉलो होते हैं, पनिशमेंट से फॉलो होते हैं, या फिर दोनों से फॉलो होते हैं, या फिर और भी ऑप्शन हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who propounded self theory of personality? जो सेल्फ थ्योरी है पर्सनालिटी की वो किसने दी थी? क्रेस्मर ने दी थी, अल्पोर्ट ने, आइसेंक ने या फिर रोजर ने? तो देखिए ये जो सेल्फ थ्योरी थी पर्सनालिटी की ये रोजर जी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है असर्शन और रीजन का है, motivation is important in the process of teaching and learning. Reason कहता है motivation is attraction toward a goal and clarify its meaning. Code यहाँ पे गिवन है, आपको देखना है कि कौन सा कोड जो है करेक्ट है, ठीक है। तो इनमें से करेक्ट होगा ए और आर दोनों, क्योंकि मोटिवेशन क्या होता है टीचिंग लर्निंग के प्रोसेस में इंपॉर्टेंट होता है। साथ ही मोटिवेशन क्या करता है, हमें अपने गोल को क्लैरिफाई करने के अंदर भी ये अट्रैक्शन प्रोवाइड करता है, या फिर आप ये कह सकते हैं मोटिवेशन एक अट्रैक्शन होता है गोल के लिए, ठीक है, और क्लैरिफाई करता है हमारे गोल के मीनिंग को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, rearrange the following step of social learning theory as given by Bandura. देखिए एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कि जो सोशल लर्निंग थ्योरी थी वो किसने दी थी, तो ये दी थी अल्बर्ट बंडूरा ने। या फिर ऐसा भी दिया जा सकता है कि अल्बर्ट बंडूरा ने कौन सी थ्योरी दी थी, तो क्या दी थी, सोशल लर्निंग थ्योरी। अब आगे देख लेते हैं इसके अंदर क्या दिया गया है, कौन से स्टेप गिवन है और साथ ही कोड गिवन है कि इनमें से कौन सा कोड सही होगा। कहता है जो अल्बर्ट बंडूरा की थ्योरी है उसके अंदर remembering the behaviour, converting the memory into action, reinforcement of the imitated behaviour, attending to and perceiving the behaviour. देखिए जो अल्बर्ट बंडूरा की जो थ्योरी है उसका जो सबसे पहला स्टेप है वो होता है attending to and perceiving the behaviour. उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद हम बिहेवियर को क्या करेंगे, रिमेम्बर करेंगे। उसके बाद मेमोरी को एक्शन के अंदर कन्वर्ट करेंगे और लास्ट में क्या आएगा, reinforcement of the imitated behaviour. तो इसलिए इसका जो करेक्ट ऑप्शन क्या है, बी ऑप्शन है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, असर्शन कहती है longer test are more reliable than shorter one. कहता है जो लॉन्गर टेस्ट होते हैं वो शॉर्टर टेस्ट से ज्यादा रिलायबल होते हैं। रीजन कहता है each item adds to test reliability, हर एक जो आइटम होता है टेस्ट की रिलायबिलिटी ऐड करता है। और इनमें से कौन सी चीजें जो है करेक्ट है, ये आपके सामने कोड गिवन है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा बी, कि सिर्फ ए ही करेक्ट है। कि लॉन्गर जो टेस्ट होते हैं वो ज़्यादा रिलायबल होते हैं शॉर्टर से, लेकिन ये जो आर है ईच आइटम, हर एक आइटम ऐड करता है टेस्ट की रिलायबिलिटी। तो जो टेस्ट की जो रिलायबिलिटी है वो कोई ज़रूरी नहीं होती हर एक आइटम उसको ऐड करे या ना करे। Which of the following variance is not controlled और manipulated in a research design. देखिए कौन सा जो वेरिएंस है वो कंट्रोल्ड नहीं होता और मैनिपुलेट नहीं होता रिसर्च डिजाइन में, वेरिएंस ऑफ इंडिपेंडेंट वेरिएबल या फिर variance of dependent variable, variance of extraneous variable या फिर एरर वेरिएंस। देखिए जो वेरिएंस जो है कंट्रोल नहीं होता और मैनिपुलेट नहीं होता रिसर्च डिजाइन में वो होता है variance of dependent variable. Which of the following is not a criteria for the statement of the good research problem? Option है expression of relationship between among variables, clarity and ambiguousness, possibility of empirical testing, possibility of use of statistical analysis. तो देखिए इसके अंदर गुड रिसर्च जो प्रॉब्लम होती है उसके अंदर कौन सा क्राइटेरिया नहीं, तो ये नहीं होता possibility of use of statistical analysis. Next question है which of the following variable is continuous. कौन सा वेरिएबल इनमें से कॉन्टिन्यूस है, ये सारे के सारे वेरिएबल यहाँ पे गिवन है। एटीट्यूड टुवर्ड सोसाइटी स्कूल है, फैमिली साइज इन लोकेलिटी है, marital status of college student है, रिलीजियस एफिलिएशन ऑफ वर्कर्स है। ठीक है, तो इनमें से जो कॉन्टिन्यूस वेरिएबल है वो है एटीट्यूड टुवर्ड स्कूल, ये कॉन्टिन्यूस वेरिएबल है।
Which of the following is not correctly matched, इनमें से कौन सा करेक्टली मैच नहीं किया गया है? ये आपके सामने गिवन है। Achievement test, content validity, aptitude test, predictive validity, reasoning test, content validity और पर्सनैलिटी टेस्ट, कंकरेंट वैलिडिटी। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो करेक्ट नहीं है वो है रीजनिंग टेस्ट और कंटेंट वैलिडिटी। अब हम आपको बता भी देते हैं कि ये कंटेंट वैलिडिटी, प्रेडिक्टिव वैलिडिटी और ये कंकरेंट वैलिडिटी होती क्या है और क्यों रीजनिंग टेस्ट जो है कंटेंट वैलिडिटी से मैच नहीं करता। आइए इसको समझ लेते हैं। इसका करेक्ट ऑप्शन है सी, रीजनिंग टेस्ट क्या है, कंटेंट वैलिडिटी से मैच नहीं करता। अब हम देख लेते हैं कंटेंट वैलिडिटी क्या होती है। जो कंटेंट वैलिडिटी होती है वो लॉजिकल और रैशनल वैलिडिटी होती है, ठीक है, जिसके अंदर हम एस्टिमेट करते हैं किसी भी मेजर को जो रिप्रेजेंट करता है हर एक सिंगल एलिमेंट को या कंस्ट्रक्ट को। ये थी कंटेंट वैलिडिटी। उसके बाद बात करते हैं प्रेडिक्टिव वैलिडिटी की। प्रेडिक्टिव वैलिडिटी क्या होती है? प्रेडिक्टिव वैलिडिटी एक ऐसा एक्सटेंट होती है जिसके अंदर जो स्कोर होता है स्केल के ऊपर, ठीक है, या फिर जो कोई टेस्ट लिया जाता है क्या करता है वो स्कोर को प्रेडिक्ट करता है कुछ क्राइटेरिया को मेजर बनाते हुए, ठीक है। जैसे एग्जांपल यहाँ पे है, वैलिडिटी आपको देखनी है cognitive test for job performance के लिए, ठीक है। तो ये क्या है, कोरिलेशन होगी बिटवीन टेस्ट स्कोर के अंदर, ठीक है। एंड एग्जाम्पल इसका है सुपरवाइजर की परफॉर्मेंस की रेटिंग। अब बात करते हैं कंकरेंट वैलिडिटी की। कंकरेंट वैलिडिटी क्या होती है? एक टाइप की क्राइटेरिया वैलिडिटी होती है। यहाँ पे भी आपको एक की जगह दो क्वेश्चन मिल जाते हैं। कई बार ये भी पूछ लिया जाता है एग्जाम में कि कंकरेंट वैलिडिटी का दूसरा नाम क्या होता है। इनकी इसको क्राइटेरिया वैलिडिटी भी कहते हैं, दूसरे टाइप की क्राइटेरिया वैलिडिटी ही होती है। और जो कंटेंट वैलिडिटी होती है वो मेजर करती है कि how well a new test compare to an well establish test, जो पहले से जो एस्टेब्लिश टेस्ट है उसको नए टेस्ट के साथ ये कंपेयर करती है। अब बात करते हैं कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी की। देखिए जो रीजनिंग टेस्ट होता है, अगर यहाँ पे कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी होती तो वो इससे मैच कर जाती। कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी क्या होती है? एक टेस्ट का एक मेजर होता है जिसके अंदर दो बेसिक एस्पेक्ट होते हैं हाई लेवल रीजनिंग के, ठीक है। तो यहाँ पे बात भी रीजनिंग की हो रही है। जो शॉर्टेज जर्नल रीजनिंग टेस्ट होता है वो सुटेबल होता है for use with the subject of किसी भी सब्जेक्ट के टेस्ट के लिए। यानी कि जब आपको कोई भी रीजनिंग का टेस्ट लेना है, रीजनिंग के टेस्ट के अंदर कौन सी वैलिडिटी यूज होती है, वो होती है construct validity. Thanks for watching friends, I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।